भाजपा नेता मेनका गांधी को international society for Krishna consciousness ने सौ करोड़ रुपए का मानहानि का नोटिस भेजा है। दरअसल बीते दिनों मेनका ने इस्कॉन पर गंभीर आरोप लगाए थे। मेनका ने कहा था कि इस्कॉन अपनी गायें कसाईयों को बेचता है। अब इस्कॉन ने इस आरोपों को खारिज करते हुए मेनका को यह मानहानि का नोटिस भेजा है। खबरों के अनुसार बीते दिनों मेनका गांधी ने international society for Krishna consciousness पर कई गंभीर आरोप लगाए थे। दरअसल मेनका गांधी के हाल ही में ये वायरल हो रहे एक वीडियो में एक इस्कॉन पर अपनी सारी गायें कसाईयों को बेचने का आरोप लगा रही हैं। गांधी ने इस्कॉन पर आरोप लगाते हुए कहा था कि इस समय सबसे बड़े देश के जो धोखेबाज हैं वे इस्कॉन हैं। वे गौशालाएं स्थापित करते हैं और उन्हें चलाने के लिए सरकार सरकार से असीमित लाभ मिलता है। उन्हें इसके लिए बहुत बड़ी जमीन मिलती है। मेनका ने कहा कि मैंने जब गौशाला का दौरा किया तो वहां कोई बछड़ा नहीं मिला। इसका मतलब है कि सभी गायों को बेच दिया गया। इस्कॉन अपनी सारी गायें कसाईयों को बेच रहा है। इन गंभीर आरोपों के बाद अब भाजपा सांसद मेनका गांधी को international society for Krishna consciousness की ओर से सौ करोड़ रुपए का मानहानि का नोटिस भेजा गया है। इस्कॉन कोलकाता के उपाध्यक्ष राधा रामन दास ने भाजपा सांसद गांधी के इन आरोपों को खारिज करते हुए आज कहा कि हमने श्रीमती मेनका गांधी को सौ करोड़ रुपए का मानहानि नोटिस भेजा है। कुछ महीने पहले इस्कॉन तब सुर्खियों में आया था जब इसके एक भिक्षु ने स्वामी विवेकानंद और रामकृष्ण परमहंस की आलोचना की थी।